हेलो नमस्कार आप सभी का स्वागत है प्रजापति स्टड़ी पॉइंट यूटूब चैनल पर दोस्तो आज की ये हमारी जो क्लास है ये होने वाली है रिजिनिंग की मेराथन क्लास जो कि आपके कई एक्जाम को कवर करने वाली जिसके अंदर आप एरफोर्स वाई गूरूप, कोस्ट गार्ड, डोमेस्टिक बरांच, जी डी और और भी जो आपके एक्जाम है नेवी या कोई भी railway के एक्जाम है उसके अंदर सभी जो भी एक्जाम आते हैं पूरी reasoning मैंने इस वीडियो के अंदर डाली है जितना भी time इस marathon class के अंदर लगेगा वो मैं आपको पूरा कराऊंगा जितने भी topic हैं almost cover करवा दूँगा जो नहीं है वो मैं आपको अलग से करवा दूँगा इसमें जितना हो सकेगा उतना मैं आपको cover कराने की कोसिस करूँगा तो चलिए guys start करते हैं पहला जो हमारा topic है वो है find odd one out that is classification ठीक है guys क्या है classification इसका मतलब होता है वरगी करण इसके अंदर आपको exam में find out choose करना होता है और one out choose करना होता है पहले question से शुरुवात करते हैं बेहद सांदार और लेके सस्वती माता का नाम जी हाँ थोड़ा समय आपको बता दूँ कि यदि आप channel पर नए हैं तो subscribe कर लिजे और अनकेडमी पर भी follow कर सकते हैं वहाँ पर वीडियो जो बिल्कुल फिरी में देख सकते हैं वीडियो को यार लाइक कर दीजे बिकोज आपका एक लाइक हमें बहुत motivation देता है और आप एक लाइक दवाते हैं आपके उससे कोई फरक निवरता आपके पैसे नहीं करते हैं हमको पैसे नहीं मिलते हैं बट हमारा motivation जो बना रहता है हम अगली class के लिए motivate रहते हैं पहला question है तो like कर दीजे 64, 341,900 तो इन में से आपको guys different बताना है देखिए इसके लिए यदि मैं बात करूँ तो आपका ये 4,4,16,64,64,64 का क्यूँ है ये 7 का क्यूँ है ठीक है और यहाँ पर यदि हम बात करें आपका 1000 तो ये आपका 10 का क्यूँ है बट यहाँ पर यदि 900 को देखा जाए तो ये 30 का square है नौटा क्यूँ ये आपका किसी का क्यूँ नहीं है that means the option is the right answer next question है देखिए 81,45,72,91,179,99,135,126 क्या difference देखने को आपको मिलेगा सबसे पहले आपको देखना है कि आपको 81 के अंदर से 45 को reduce करना है तो 81 के अंदर जब आप 45 को reduce करते हैं पहले मैंने आपसे बोला कि आपको देखना है कि इसके अंदर 81 में से आपने 45 को minus किया 11 में से यह गए तो 6 और 7 में से 4 गए तो 3 that means 36 आ रहा है आगे दि हम बात करें इसमें तो यहां पर देखिए एक मिल्ट इसमें आपने सभी में देखा तो इसमें positive आ रहा इसमें positive आ रहा इसमें positive आ रहा बट इसमें negative आएगा right now समझ में आगे concept next देखिए 527,649,246,356 इसमें आपको odd one out बताना है तो यहां पर देखिए 525 की बात करूँ तो मैं आपका किसका square होता है आपका sorry यहां पर देखिए 649 की पहले हम बात करते हैं अच्छे गाई यहां पर देखिए concept actually में क्या लग रहा है कि आपको इनको add करना होगा देखिए 527,714 इसको आपने केड़ किया 3,5,8,6,14 और इसी तरह से आपको यहां पर है जो आपका 446 तो 446 को जो आप add करेंगे तो यह चोधा जाएगा और 639,8 यह आपका अलग हो जाएगा ठीक है next question देखिए आपका geography, physics, chemistry और biology देखिए physics और chemistry और biology यह science के subject है आपके बड़ geography आपका अलग हो जाएगा next आपका post wire, electric और telephone देखिए इनके सभी के द्वारा कुछ ना कुछ पहुँचा जाता है बट electric आपका य चान में होता है ठीक है और यहाँ पर 15,820,16,820 होता है बट 13,8,170 नहीं होता that is the option is correct next आपका मिजोरम, मनीपूर, तमिल और सिक्किम, so guys यहाँ पर देखिए आपका तमिल अलग हो जाएगा because यह मिजोरम, मनीपूर, सिक्किम, यह आपके east state है ठीक है उसके बाद यहाँ हम बात करें तो यहाँ पर यह तमिल है यह आपका south का हो है ठीक है तो यह आपका इसमें वह होगा next देखिए N, B, P, C, P, D, Q, F, D, T, I, A, G, M, यह आपको वह दिया हुआ है देखिए ऐसे आप B की तरफ गए तो एक आपको positive करना पड़ा, N से आप P की तरफ गए तो प्लस प्लस वन, P से Q प्लस वन, F से G आप गए प्लस वन, S से T प्लस वन, I से आप जे गए प्लस वन और आप यहाँ पर यह आपको थोड़ा साइस के अंदर difference देखने को मिलेगा, तो यह आपका जो UV आपका यहाँ पर आ जाता, V के बाद डवलू आ जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा, because इसके अंदर N और P के अंदर difference है, जो आपका दोका दिया हुआ है, ठीक है, नेक्स देखें, इंडिया, पाकिस्तान, फ्रांस, जापान, इन में से most important question है, फ्रांस अलग है, वो कैसे कि फ्रांस आपका Asia के अंदर नहीं आता, यह Asia के country नहीं है, नेक्स आपका 145, 197, 257 और 399, तो इनके अंदर आपको बताना होगा, तो देखते हैं कि इसके अंदर क्या concept आपका use हो रहा है, वो ही concept आपको देखना होगा, चली गई इसका answer आपको लोग खुद comment box में देना, 10 number का, 120 हम 11 करते हैं, 121, 137, 142, 174, यहाँ पर देखिए, 121 है, जो आपका यह अलग है, बिकोज यह square है, बाकि कोई भी square इसके अंदर नहीं है, ठीक है, यह आपसे 10, दसवाला जो question है, वो नहीं होता है, तो आप मेरे को बता देना, मैं आपको इसे solve करवा दूँगा, आगे चलते हैं, देखिए, 27, 28, 39 और 81, देखिए, यहाँ पर जो concept वो क्या ल देखिए, 12, 19, 17, 15, इसके अंदर आपको बताना है, तो यहाँ पर देखिए, 12 even है, तीनों यह odd है, तो इसलिए आपका कौन सा हो जाएगा, गाईज, option first correct हो जाएगा, 13, 43, 23, 63, देखिए, इनमें यदि हम बात करें, 13 अभाज्य संक्या है, 43 आपकी अभाज्य है, 23 कि 100 यहाँ पर देखिए, 28 के उसमें आ रहे हैं आपके, देखिए, यहाँ पर मैं बात करूं, 28 के उसमें, मतलब की device करने पर आ रहे है, 28 दूनी आपका 56 होता है, ठीक है, 56 दूनी 112 होता है, that means यह 4 से multiply करने पर आ रहा है, बट यह इसके पाड़े में नहीं आएगा, 175 आपक 7 is the right answer 125 125, 216, 739 525 यहाँ पर यहाँ पर हम बात करें तो यह आपका 5 का Q है यह 6 का Q है, यह 7 का Q है और यह किसी का भी Q आपका नहीं बनेगा ठीक है गईस नेक्स्ट कोचने आपका 120, 180, 288 388 तो यहाँ पर देखें इसमें जोडेंगे आपन क्या करेंगे, यह कितना हो जाएगा 121, 178, 298, 388 इसको छोड़ कर सभी वन एड़ करने पर क्या वन रहा है स्कॉर का कॉंसेट यूज हो रहा है यहाँ पर मैं बात करो यह आपका सेर है वह आपका मेल कंडिडेट है बकरी है, फीमेल है, बाग मेल है और भालू मेल है यह दो-तीन कुष्टन हिंदी में बाकि पूरी आपको बाइलिंग्वल मतलब इंग्लिस और हिंदी में इंग्लिस में दिय हुए है अलड़ी बारत, चीन, रूस और यूरोप देखें, यहापर यूरोप अलग हो जाएगा बिकोज यूरोप वह है माद भी बाकि सभी देश है पहला टोपिक हमने कंप्लेट कर लिया नौ मिनट के अंदर और अब दूसरा टोपिक हमारा स्टार्ट होता है कोडिंग एंड डिकोडिंग का सो तयार हो जाई है कोडिंग एंड डिकोडिंग से पढ़ने वाले देखें, लाइफ को इन्होंने M, J, G, F लिखा हुआ है तो उसी भासा में आपको टाइम को क्या लिखा जाएगा देखें, L से M होरा I से J होरा है, F से J होरा E से F होरा है तो इसी तरह से आपको इसमें टाइम है इसके अंदर भी एड करना होगा देखें, T से आप जाएगे U, I से क्या जाएगे J, M से क्या जाएगे N, E से क्या जाएगे F, that means U, J, N, F आपको सामने अंसुर लिखा हुआ है Dog को CNF लिखा हुआ है तो Cat को क्या लिखा जाएगा D से माइनस 1 O से माइनस 1 G से माइनस 1 तो क्या जाएगे यहाँ पर माइनस 1 का concept C से माइनस 1 B, S माइनस 1 J, T से माइनस 1 S ध्यान दिएगा जब आपके जो counting हो खतम हो जाती है S लेकर Z तक तो फिर से start कर देते है S लेकर sister को ये लिखा हुआ है brother को क्या लिखा जाए S को क्या लिखा T I को क्या लिखा J that means यहाँ पर भी आपका एक एक बढ़ रहा है ठीक है और S को फिर से T लिखा हुआ है R को S plus one का concept लग रहा है man को लिखा हुआ है name तो इसी तरह से आपके boy को क्या लिखा जाएगा देखें दो तरह से guys ये man एक तो आगे वाले एक्षर और पीछे वाले एक्षर को आपस में पलट दिया जाए तो आपका ये आता है बीच वाले को नहीं बलदा है उसके हिसाब से तो आपका क्या आजाना चाहिए guys boy का आजाना चाहिए योग बट यहाँ पर जो concept हो ऐसा लग रहा है देखें इसमें क्या हुआ आपका minus one और यह आपका as it is रहा है और इसमें क्या हो गया plus one मतलब यहाँ पर देखें इसमें minus one हुआ है गुरूप को इन्होंने यह लिखावा देखें जी से एच गए आर से क्यू है अब देखें आर अठा पर 18 पर होता क्यू सतरा पर पहले तो हम बड़े फिर गटे plus minus plus minus का concept के हाँ पर यूज हो रहा है ठीक है तो ऐसे हम बी जाएंगे मतलब positive डी से हम सी आएंगे मतलब negative मतलब positive तो इसी तरह से आपका जो alternative करम है वो चलता रहेगा उसके बाद यदि हम आगे बात करें आपका flowers देखें यह आपको F है F से आप EI 6 से 5 आ रहे हो L से आप केज आ रहे हो L 12 फिर minus 1 का concept चल रहा है से आप कहां पर आए हैं स्री में आप आ यहाद आ रहे हो Bin चौदा पर फिर minus 1 têm यहाद अप कहां आ रहे हो यहाँ से वी कि तरफ हरे हो दिखें एक बार फिर से दिखें खे से आप कितना आ गए गाई जो पांच आ ए आई आपका होता है 9 पर 9 से आप कहां पर चले गई ग्यारा पर यानी 2 का concept यू से आपको जाना एन ओंदरा पर पर होता है इन यानी फिर से आपका कौंसा concept यूज मार माईनस वन का तो देखें प्लस वन प्लस टू और मानस 10 इस तरह से आप concept यूज कीज़ेगा कोई problem हो तो आप देख सकते हैं इसके अंदर जैसे यहां पर मैं बात करूँ आपका S से लेकर में जाओंगा S से minus 1 होगा तो आ रहा जाएगा यू आपका 22 नंबर पर होता है तो minus 2 करना होगा तो कितने पर आ जाएगा 20 पर तो इसी तरह से आप पूरा इसे चेक कर सकते हैं देखे dive को इविड लिखा हुआ है तो sol को क्या लिखा जाएगा देखे पहले को last में लिख दिया और इन्होंने बिलकुल जो आगई वाले पीछे वाले word को alternative लिख दिया बीच वाला सेम की सेम है तो यहां पर loss आ आपका जो concept हो हम कर रहे हैं इस बार देखिए durable को मैंने चेक किया इसको दो पार्ट में डिवाइड किया तीन पार्ट में जूर अलग है अलग है और बी अलग है देखिए यहां से यह आपके तीनों आप लिए इस पर ध्यान दिजेगा opposite मतलब की cross में चल रहा है क्या चल एक क्यूं से क्या हो गया यह क्यों से क्या हो गया कि अपका 17 से कितना गया अठारा छीगे सी से डी गया मतलब की प्लस वन और टी से यू गया मतलब की प्लस टू ठीक है तो इस तरह से concept आपका यूज और ऐसे आप प्लस वन फिर गए ठीक है तो यहां पर आपको देखना होगा इसके अंदर यहां पर यह उपर की तरफ देखा जाए उपर से नीचे की तरफ जो हम आ रहे हैं वो कितने पर तो एन का क्या जाएगा माइनस वन फिर ऐसे कर देना है तो आप बनाओगे देखिए ओका मेरे पास टी आ गया सी का भी आ गया ओका एन आ गया बीच में और इससी तरह से बनाओगे तो राइट आंसर आपके सामने टी एन बी ओ की यह वाला आ जाएगा इस ट्रीम को उन्ह गये पोजेटिव एंसर अंगे पोजेटिव से बी गये पोजेटिव एसे बी बीकिक गये पोजेटिव देट मींस प्लस का जो आपका कॉंसेप्ट वह इसके अंदर यूज हो रहे है कि हम बात करते हैं आपका सुमन सुमन को उन्होंने 19 21 13 01 14 लिखा हुआ है तो आमन को क्या लिखा जाएगा देखें इनकी कोडिंग लिख गई है एसको 19 21 बोलते हैं तो आप इन्हें एस एज़िटी रख सकते हैं 01 13 01 14 ठीक है आगे देखें ब्रेक को इसके बाद एक उसके बाद यहां पर 11 होता है 11 का 2 तो यह एडिसन किया हुआ है लुक को आप देख सकते हैं 12 12 का 3 लिखा जाएगा 15 का 6 और फिर यह आपको चलना है प्रजापत में टी से उठाना है टी से लेकर पी की तरफ जाना है तो आपका कंप्लीट यहां पर आप इसे सॉल्ब कर सकते हैं मैट्स को एस टी एम लिखा हुआ है फिजिक्स को क्या लिखा जाएगा तो गाइस देखिए आप यहां पर करना क्या है कि इनकी कोडिंग डालते हैं वन टू थ्री फोर फाइव और आप देख सकते हैं मैं आपका जो इधर लिया हुआ है यहां पर यह लिया हुआ है टी एच इसको तो आपोजिट लिखा हुआ है लेकिन कई जगे उल्टा सीधा भी लिखा हुआ होता है सो फिजिक्स को क्या लिखेंगे हैं सी आई एस पी एच वाई पी एच इस तरह से आप लिख देंगे ठीक है नेक्स्ट है आपका मोबाइल को उन्होंने एम ए ओ लाई भी लिखा हुआ है तो कवर को क्या लिखा जाएगा देखें एम एजटीज रखा है उसके बाद और भी को क्या लिख दिया उन्होंने एम को क्या लिखा देखें एम एज़िटीज है और को क्या मतलब फिर उन्होंने क्या लिखा है कि और भी एक सेकंड उन्होंने एम को एज़िटीज रख दिया है और उसके बाद पीछे से एक वर्ड उठाया है ठीक है कवर का उन्होंने कैसे लिखा हुआ है एक वर्ड उठा लिए उसके बाद पीछे से R उठाना है फिर पीछे पाद भी उठाना है धिर उसके बाद भी उठाना है A को Z लिखा हुआ, S को T मैंने आपको reasoning introduction class में सब चीजे पढ़ाई थी तो मैंने बताया था कि कुछ opposite numbers भी इनके बनते है A का Z बनता है, B का Y, C का X, D का W, F का U इस तरह से इनके सभी के opposite number बनते है तो देखिए guard का क्या बनेगा, G का T बनता है U का क्या बनता है, F बनता है A का Z बनता है, और R का आपका I बनता है, D का W बनता है उसमें मैंने trick से भी आपको समझाया हुआ है आगे यदि हम बात करें तो get को 20, 26, 0, 7, 22 लिखा हुआ है तो इसी तरह से fault को क्या लिखा जाएगा, दिखिए इन्होंने actually में किया क्या है कि G, G आपका कितने नंबर पर आ रहा है, 7 नंबर पर A कितने पर आ रहा है, 1 पर तो G का opposite क्या होता है T, T कितने पर होता है, 20 पर A का opposite, Z 26 पर T का opposite, 0, 7 E का opposite, कितना होता है U, V, ठीक है हो जाएगा तो इन्होंने complete इसको ऐसे explain किया हुआ है देखे प्रॉफेशन को इन्होंने वन एक दो तीन चार पांचे साथ आट नो दस लिखा हुआ है तो पैसन को क्या लिखा जाएगा तो आपको पी का कोड यहां से उठाना है देखे पी का कोड आपको वन दिख रहा है औ और EWS ION का आपको यहां से उठा लेना है पांचे साथ आट नो दस complete आपकी यहां से रेटन हो जाएगा आगे बात करूं मैं मनोज को इन्होंने cpo lq लिखा हुआ है तो study को क्या लिखा जाएगा देखिए आपको देखना है कि इन्होंने आखिर यह concept जो कैसे बनाया हुआ है ठीक है इसके अंदर आपको देखना होगा कहीं किसका किसे क्या relation कुछ देखने को मिल रहा है नहीं मिल रहा तो यह सबी चीजें बहुत जादा important है बहुत जादा matter करती हैं आपको यही समझ में आना चाहिए कि आखिर उन्होंने कर क्या रखा इसके अंदर अब यह c आया देखिए को किया लिखा हो औरसके बाद n को फिर से क्या लिखा आएगा और पूरा यह को 100 को सकते एकका इन्होंने बनाय हुआ नवड़ा की अधि मैं बात करूं तो यहां पर देखें नवड़ा को 5, 6, 7, 2, 8 ऐसे लिखा हुआ है तो इंडिया को क्या लिखा जाएगा तो देखें इंडिया नवड़ा के एक्सर से मिलकर बनाएं सबसे पहले आपको देखना है N का कोड कितना है N का यहां से देखें 6 है तो 6 आप लिख सकते हैं उसके बाद O का कोड कितना है सोरी यहां पर N का कोड कितना है इस तरह से आपको complete इसका जो वर्ड है वो मिल जाएंगे और उन वर्ड के अकोडिंग आप इसे जमा सकते है तो यह हमारा second topic भी complete हो जाता है complete time है जो आपका लगबग 20 minute हो गया है आगे हम चलते हैं analogy test देखे analogy test है इसके अंदर होता क्या actually में कि आपको 4 चीजे दी जाती है ठीक है इस तरह से आपको 4 चीजे दी जाती है तो इसका जो इससे relation है ना इसका इसे मैंने माना A और इसे मैंने माना B क्या एका जो B से से इना वही की से आपको दिया जाता है ठीक है देखिए यहां पर वें यह जो टाइम होता है वे जोरी हिए तरह किस्के लिए उस होता है कहा मतलब की पलेस किसके लिए हो रहा है कोई जगा Cool 안 है इसे बोलते हैं एम अनलॉजी से С Qatar SHUTA kayमरा है वो आपका लेंसटरे सब्सक्राइब कैमर में क्या होता है लेंस और फिरेस की में क्या होता है ठीक है क्या होता है छाइस लाइट तो यहां पर लाइट इसका relation बन जाएगा आगे देखें स्किप को आराई अफल दिखा लिखा वह यह आपके figure से रिलेटेड वह सकता है आपके alphabet से रिलेटेड हो सकता है जीके से रिलेटेड भी हो सकता है और किसी disease मतलब की science से रिलेटेड भी आपका हो सकता है देखिए s का इन्होंने क्या क्या हुआ है minus 1 सबसे पहले s से minus 1 हुआ कैसे minus 2 हुआ i से minus 3 p से minus 4 ऐसे से स्रीज चल रही तो आप आगे भी कर सकते हैं कैसे आप करोगे ठीक है कैसे minus 1 आओगे इस से minus 2 इस minus 3 इस तरह से आपका complete नीचे तक चलता जाएगा देखिए mo को लिखा हुआ है 1315 mo को क्या लिखा हुआ है 1315 तो xz को क्या लिखा जाएगा देखें यहाँ पर actually में हो क्या रहा है m का code 13 होता है वो का code 15 एजटी लिखा हुआ है तो x का code 24 और y z का code 24 और 26 यहाँ पर आपका answer आजाएगा पांच का 125 से रिलेशन है तो 10 का किस से रिलेशन होगा गाईज तो यहाँ पर कई बार students के मन में इभ्रांती हो जाते हैं पांच का square 125 जल्दी-जल्दी में वो कर देते हैं बट यह 5 का क्या होता है क्यूव होता तो इसी तरह से 10 का क्यूव आप यहाँ देख सकते हैं तो 10 क क्यों कितना जाएगा 1000 ठीक है समझ में आ रहा होगा तो यहाँ पर एनलोजी के ज्यादा question नहीं डाले विकोज एनलोजी के question कमी आते हैं और आप हिंट की जरूरत है आपको वो मैंने आपको समझाई दिया है next हम चलते हैं आपका next क्या है ranking order most important topic है गाईज दो question यहाँ से आ candidate है यह मोहन है कौन है मतलब कोई भी आप इसे मान सकते हैं पपू है मान लीजिए इसकी इधर से जो rank है वो कितनी है 15 ठीक है और इसकी जो इधर से rank है वो कितनी है 10 ठीक है इधर से इसकी 15th rank है और इधर से 10 रैंक है तो total student मैं कैसे निकालू बह lại एक बात आप ध्यान से शम यहां पर हम इसकी पंदर्वी रेंक और इसमें का इसकी दस हों एक यहां पर जने, यहां पर नौ बच्चे वंगे तो नौ बच्चे होगे तो दस होंगे आपका 23 और एक पप्पू है आपका 24 पहला तरीका तो आपका यह है और दूसरा तरीका आपका यह है कि दोनों को एड़ कीजिए इसका पंद्रवाइस्तान है इसका दसवाइस्तान है दोनों को आपने एड़ किया 25 पप्पू को दो बार एड़ किया तो उसे एक बार निकाल से पंद्रवा इस्तान है इधर से तेरवा दोनों को मैंने एड़ किया पंद्रा तेरा माइनस वन बराबर ट्वंटी सेविन इना रो ओ गल सुमन इलेवन्थ नंबर फ्रॉम बोथ साइड फाइंड आउट अब तक तो होता क्या था कि दोनों साइड से आपको देता जाता लेकिन इसमें एक ही आपको दिया कि 11 थे बहुत साइड से तो कोई प्राब्लम नहीं है इधर से 11 थे तो 10 स्टुडेंट इधर होंगे इधर से 11 थे 10 इधर होंगे 10 10 20 और एक खुद होगी 21 हो जाएंगे दूसरे में तर से करो तो 11 11 को जोड़ो 22 और 22 में से एक गया तो 21 तो 21 आपका यहां पर राइट आंसर के र इक आपकी पंक्ति है उसके अंदर टोटल 51 स्टुडेंट है कितने स्टुडेंट है जाइज 51 और उसमें नहीं राम का 21 स्टान है फ्राम टॉप मतलब राइट लेफ्ल्राइट मानी जीजिस तर से 21 स्टान है उसमें तो आप से पूचाए कि उसका इधर से कितना होगा अब देखें यहां पर मैंने कहा कि total 51 student नहीं उसके इदर से कितनी रैंक है 21 ओब अब व्ही 100 चारी मता हुगा ना फिसको सकते निया होंगे यहां पर आप लिख सकते हैं 21 माइनस वन कम्प्लेट आप इसे घटा होगे तो 31 आपके पास राइट आंसर सुरी एड करना है घटाना नहीं 31 आपके टोटल उसकी क्या जाएगी रेंथ लेंथ हो जाएगी उसकी जो रेंकिंग है वह आपकी आ सकती आ जाएगी टॉप 21 डाउन देखे टॉपर से आपकी कितनी है 21 और नीचे से ग्यार वी है तो टोटल इस्टुडेंट 21 को एड कीजिए 11 को एड कीजिए माइनस इसमें वन कीजिए 31 आपका राइट आंसर आ जाएगा इना रोट टोटल 40 स्टुडेंट मोहन रेंक 10 फ्रॉम टॉप इस फाइव स्टुडेंट्स बिट्विन मोहन एंड रोहन देन फाइंड रोहन एंड लास्ट इस्टुडेंट्स गैप देखे बहुत अच्छा प्यारा सा कुश्चन है क्या बोला है कि एक पंक्ती में 40 बच्चे हैं उसमें मोहन की रेंक है 10 भी है कहां से उपर से और 5 आउट दा लास्ट इस्टुडेंट गैप देखे यहां पर एक कंडिशन है इसमें दो आंसर आ सकते हैं पहला तो हम ग्यात नहीं कर सकते हैं विकोज कैसे कि हो सकता है जो आपका यह दिया हुआ हुआ है आपको रोहन यह इधर की साइड को हो अगर इधर साइड को होगा त यहां पर मौहन का दसवाई स्थान देट मिंस नो कंडिडेट यहां पर है इन दोनों के बीच में पांच कंडिडेट हो रहे नो और पांच कितने कंडिडेट हो गए 14 कितने कंडिडेट हो गए 14 और दोनों यह एड होंगे 14 दो 16 अब 16 इनकी यहां तक रेंक आ गई तो इध 24th rank that means बीच में candidate बात करें तो total 30 candidate ही होंगे इनर रो राम 7th from left and Mohan 9th from right when they change their place from each other then Ram becomes 11th from left find now Mohan's rank दिखिए हुआ क्या था कि पहले राम है जो इधर से 7 वा इस्तान था उसका और Mohan का इधर से 9 था हुआ क्या कि इनर में जब जगा चेंज की तो इसका 9 से कितना हो गया किसका बदल रहा है इसका 7 से लेकर इसका 11 हो गया तो 9 से इसका कितना हो जाएगा 13 यह लास्ट टाइम कोस्ट गार्ड के एक्जाम में पूचा गया था देखिए तो यहां पर आपको बताना है इसमोल तो आप देख सकते हैं गाई इसके अंदर कोई ज़्यादा हो नहीं है सबसे पहले आपको इसके अंदर इसमोल देख पकड़ लेना है मनोज ग्रेटर दैन मोहन मनोज बढ़ा है डिट मिन्स मोहन छोटा है आपका जब तक मोहन की बातना हो जबिढ़ नहीं है और आगे देखो यहाँ पर क्या बोले मनोज बट इसमॉल देम मोहन यह आपका नरेश है न यह मोहन से भी छोटा हो गए तो नरेश यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा जाएगा तो इस तरह से हमने जो आपना ranking order topic है इसको भी cover कर लिया है अब हम एक next topic की और चलते हैं यहाँ पर verbal और non-verbal आपको दोनों तरह की जो reasoning है वो complete कराई जाएगी गाईज मेराथन किलास के अंदर तो चलिए next topic की और हम move करते हैं next topic है guys आपका series आपको यहाँ पर यह दी हुई है इसके अंदर आपको missing number find करना होगा बहुत अच्छा topic है यहाँ से भी 2-3 question आते हैं जरूरी नहीं है कि आपको figure में ही देखने को मिले वो आपको सीधी series में स्रंखला में भी देखने को मिल सकते हैं और इस तरह से भी देखन को मिल सकते हैं तो आपको तो बस solve करना है और solve करना है ठीक है देखें यहाँ पर यह आपको question mark दिया हुआ है और यह 9 है यह 13 है यह 22 है तो question mark के इस्तान पर क्या आगए दिखिए 9 और 13 को add किया तो कितना आगया है आपका 22 और 23 को जो आप add करोगे तो आपको next number भी मिल होगा ठीक है कोई problem नहीं इसमें next देखिए आपका question number second second question में आपसे बोला है 0,7,26 अगला क्या होगा देखिए एक का cube minus 1, दो का cube minus 1, तीन का cube minus 1, चार का cube minus 1, चार का cube minus 1, चार का cube होता है चार चो का 16, चो का 64, 64 में से minus 1 जवाफ का होगा तो कितना बच जाएगा 63, that means 63 is the right answer आगे देखिए तीन है question mark दिया हुआ 81 है 65, 61 है ठीक है यहाँ पर देखो तीन की power 4 को हम क्या बोल सकते हैं 81 तो इसी तरह से यहाँ पर 21 की power 4 बन रही है तो यह 9 की power 4 बनती है गाईस किस की बनती है 9 की power 4 क्या बनती है 65, 61 that means 81 का square भी आप इसे बोल सकते हैं दूसरा इसमें जो concept है वो यह भी लग रहा है आपका 3 का square ठीक है कितना जाएगा 9 और 9 का square कितना 81, 81 का square क्या 65, 61 दोनों तरह से आपके जो concept है वो इसके अंदर काम आ रहा है आगे देखे आपको यह start दिया हुआ है और इसके अंदर आपको यह corner दिये हुआ है इनमें आपको इस question mark की जगे बताना होगा देखिए यहाँ पर मैं बात करूँ 7 दूनी 14 प्लस 1, 15, 15 दूनी 30 प्लस 1, 31, 31 दूनी 62 और 1 कितना हो जाएगा 63, 63 दूनी 126 कितना हो जाएगा 127, 127 दूनी 254 और 1 कितना हो जाएगा 255 is the right answer तो concept आपको समझ में आ रहा होगा कोई इसमें difficulty नहीं है ज़्यादा कोई tough नहीं है आप इसली यहाँ से question निकाल सकते हो 594,196 आपको अगला word इसके अंदर बताना है यह question आप सभी लोगों के लिए solve करके मेरे को जरूर बताना है comment books के अंदर आप solve कर पाते हैं या नहीं आगे देखिए 1,2,3,5,8 यह दिया हुआ है तो इसके अंदर भी आपका ऐसी हुरा दिखिए एक और दो कितना हो जाएगा 3,3,2,5,5,3,8,8,5,3 that means 13 is the right answer 13 फिर से समझेगा एक से आप आते हो कितने पर 2 पर 2 से 3 पर मतलब 1,2,3,3,2,5,5,3,8,8,5,3 दो कितना हो जाएगा आपका 343 कितना हो जाएगा गाईज यहां पर आप देख सकते हैं आगे यदि हम बात करते हैं आपका कोश्चन आता है यहां पर देखिए 36 दिया हुआ हुआ है उसके बाद एक दिया हुआ है इसा मार्क 4 6, यह सिर्ीजे कुछ कैसे चल रही है तो आपको इसकोर नजर आते हैं जैसे यह कि मैंने यहां पर आपको देखा यहां पर देखा दो क्राव 4,चा कर श tut 16 आक परटेश काश्वार 1 तो 2-ो कितना है कर दिश that is 4 is the right answer okay guys concept clear हो रहा होगा आगे देखिए 12, 8 और यहाँ पर 76 है 8 और 9 55 है 9, 11 आपको बताना है इसके अंदर यहाँ पर देखेगा 12 को 8 से multiply करते हैं 12, 8 कितना होता है आपका 29 और 29 में इसमें से जब आप घटाते कितना इन दोनों का एडिसन तो कितना जाता है 26, 8, 9, 32 32 में से आप 8 और 9 कितना घटा देंगे 17, 15 आजएगा 11, 99 में 99 में से आपको कितना घटा ना होगा 11, 9, 20 कितना हो जाएगा 79 is the right answer ओगे गाइस concept बिलकुल किलियर हो रहे होंगे आपके reasoning आज भी इस वीडियो में complete करने वाले है 3, 4, 5, 5, 13, 12 और 17, 15 यहाँ पर आपको बताना है तो गई यह ट्रिपलेट बन रहा है तो 17, 8, 15 का क्या बनता है ट्रिपलेट बन जाता है 2, 3, 3, 4, 1, 3, 9 यहाँ पर यह दिया हुआ है तो आपको इसके अंदर बताना है कि इसमें आपको क्या दिया जा सकता है तो यहाँ पर देखिए 2, 3, 3, 2, 3, 2, 3, 6, 3, 18, 12, 3, 27, 24, 4, 2, 8, 48, 48 that is 48 is the right answer अगला देखिए अगला आपको यहाँ पर दिया हुआ है आगे इसमें क्या है 8 को इससे multiply कि 8, 24 और इसको इससे कि 8, 64 64 में से 24 जाएगा कितना बचेगा 40 इसी तरह सिहाँ पर देखिए 9, 6, 54, 8, 2, 16 54 में से 16 जाएगा तो कितना बचेगा 38 यहाँ पर देखिए 25, 28, 10, 80 80 में से 25 जाएगा आपका कितना बच जाएगा 55 कितना बच जाएगा 55 आपका आपको आज़ाएगा आगे देखिए आपको दिया हुआ यहाँ पर 14546,8549 उननांचार यह दिया हुआ है तो आगे आपको बताना होगा देखिए A,B आपको बताना है कैसे बता पाऊगे आप देखे इसका इसका स्क्वार है सोरी यहां पर मैंने उल्टा लिख दिया इसको एक्चुली में यह हो गया रहा है कॉंसेट समझ लीजेगा आपको इसकोई प्राब्लम नहीं पांच का देखे इसका 25 हो रहा आठ का 64 इसी तरह से आपको इनको अल्टर मैंने तेरा कोश्चन यहां पर जो मिसिंग नंबर से किये हैं वो भी नौनवर बलके तो इसी तरह से आगे जो सिरीजे उस चलती रहेगी वीडियो को देखते रहेगा आन्ट तक तो और कोश्चन के और मूब करते हैं नेक्स्ट आपका मौस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक हो जाता है कलोक देखिए कलोक मतलब घडी होता है और इससे जो कोश्चन है वो आपके आते हैं कैसे कैसे कुश्चन आते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में कराने वाला हूँ सबसे जो पहला कॉंसेप्ट है वो होता है आपका एंगिल बिट्विन टू नीडल ओफ कलोक घडी की दो सुईयों के बीच कौन कैसे निकालते हैं आपको टाइम दे दिया जाएगा बूला जाएगा बारा बज़ के दस मिनट पर घडी की दोनों सुईयों के बीच कितने ड घडी का है घडी बनाओं फिर उसका टाइम देखूं फिर उसमें मैं उसका एंगल देखूं और वो भी आपको आपसन ऐसे मिलेंगे 22 डिगरी 23 डिगरी 25 डिगरी 25 डिगरी आपकी हवा खराब हो जाएगी तो इसलिए कॉंसेप्ट सीख लेगा बिलकुल आपका एकुरेट एक पॉइंट भी बढ़ेगा नहीं कि या तो मैंने का कि आपके 12 बज के 10 मिनट होगा अपने फार्मूले के अकोडिंग a बज़कर क्या हो गया b minute कितना हो गया guys a बज़कर b minute that means मैंने लिखा जो hour है उसको a लिखा और जो minute है उसको b लिखा ऐसे भी लिख दीजे आप इसे ये minute है ये hour है m dot h भी लिख सकते है sorry h dot m उल्टा लिख दिया मैंने so formula आपका क्या होता है guys formula को not कीजे screenshot लिजे रट लिजे कुछ भी करिए exam में question गलत नहीं होना चाहिए 11 बटा 2 into m बरावर 30 h plus minus theta 11 बटा 2 m का मतलब कितनी minute हो रही है 10 minute 20 minute आदा घंटा और बरावर में 30 into में hour that means कितना वज़ रहे 2 वज़ रहे 3 वज़ रहे और plus minus में theta इसका मतलब है कि यह हमें एंगल बताएगा कि कितने degree का कौन बनेगा तो चलिए exam पल लेते हैं बहुत ही प्यारी सी interesting track के साथ question है आपका 2 वज़ के 20 minute पर आपको घड़ी की सुईयों के पीच कौन find out करता है मैंने क्या बोला आप से 11 बटा 2 into में minute कितनी हो रहे है 20 minute 20 से multiply कीज़े बराबर में 30 कितने बज़े का time हो रहा है 2 बज़े का तो यहां पर 2 से multiply कीज़े plus minus theta solve कीज़ेगा 110 यहां से आएगा चीक है 110 यहां से आएगा 60 plus minus theta कितना आगया आपका theta को आप multiply इधर करोगे तो यहां पर 60 आएगा 50 degree लेकिन ध्यान रहे एक चीज़ और ध्यान रहे वो क्या है कि यह आपकी घड़ी है चीक है अब इसमें मुझे कितना बज़ाना है 2 बज़े कर 20 minute करनी है आपकी जो सुई है ना वो 2 बज यह मान लिजे आपका यहां पर 3 बज़ता है तो यह जो घड़ी की सुई है ने 2 बज़े तो होगी नहीं 2 बज़े से थोड़ा सा आगी होगी और minute वाली सुई है वो बिलकुल exact 4 पर होगी 4 पर होगी कि नहीं होगी तो यह आपकी सुई इस तरह से यह जो एंगल है ना यह कितने डिगरी का बन गया 50 डिगरी का बट कई बार examiner क्या करता है आपको घुमाने के लिए कि वो 50 डिगरी option में नहीं डालता है आप बोलते हो ट्रिक काम नहीं कर रहे ट्रिक गलत हो गई नहीं मेरे दोस्त ध्यान दीजेगा एंगल ये भी ओता है इस एंगल को निकालने के लिए जो हमारे पास एंगल आया इसको हम 360 में से घटा देंगे जब हम इसे 360 में से घटा देंगे तो आपका जो आगे का process से वो आपका चल जाएगा 360 में से घटा देंगे तो 310 डिग्री आपके पास राइट आंसर की रूप में आजाएगा ओके गई समझ में आये जो कुछ मैंने बोला समझ में आना चाहिए concept clear होना चाहिए because जब तक concept clear नहीं होगा जब तक कोई problem मतलब की solve नहीं होगी फिर से देखेगा मैंने कहा कि ये कोई आपकी घड़ी है और इसमें मुझे बजाने हैं दो बज के 20 मिनट ठीक है ठीक है बोस दो बज के 20 मिनट बढ़ाने तो मिनट वाली सुई exact कितने पर होगी sorry मिनट वाली जो सुई है वो exact कितने पर होगी चार पर और जो आवर वाली सुई है वो 2 से आगे निकल जाएगी तो यह जो एंगल है ना यह बना है 50 डिग्री बट कई बार एक्जामिनर क्या करता है कि 50 डिग्री ऑप्शन ही नहीं देता तो आप महाँ पर कन्फूज हो जाते तो हो सकता है एंगल यह भी होता है तो यह एंगल नि डिग्री कई एक्जाम्पल के तो उस पर कराऊंगा आप बिल्कुल भूलो गई नहीं आठ बज के 25 मिनट पर घड़ी की दोनों सुईयों के बीच कौन एंगल बिट्विन टू नेडल ओफ कलोग देखे ग्यारा बटा दो 25 कहां से लिए 25 मिनट का टाइम है एम से मल्टिप बटा 2-240 मिनट कभी माइनस में नहीं होता उसे अप 360 में से घटा सकते हैं पिर उसे ऐसे आप रख सकते हैं तो आपका यह यहां पर एंगल है जो 202.5 भी आ सकता है और 360 में 602.5 आप घटा दीजिए आपका वो भी आ सकता है ठीक है एओ डिपेंट करता है कि आपको ऑप् कभी भी कैसी भी तरह कि कोई भी problem creator नहीं होगी तो ध्यान दीजेगा इस टेक पर बहुत most important ट्रीक है आगे देखे एक और example है तीन बज के 35 मिनट तो यह कि 11 बटा 2 35 मिनट के multiply कर दें बरावर में 30 इंटू में 3 से multiply कर दें प्लस माइनस थीटा इसको multiply करोगे 385 बटा 2 बरावर 90 प्लस माइनस थीटा इधर भेज होगे कितना जाएगा 92.5 माइनस में आपका 90 हो जाएगा सोरी 192 माइनस यह हो जाएगा 102.5 डिगरी यानि 102.5 डिगरी का जो एंगल है वो आपकी घड़ी कब बनाएगी 3 बज कर 35 मिनट पर चलिए एक और example लेते हैं 8 बज कर 15 मिनट पर देखिए यहाँ पर 11 बटा 2 multiply में किस से करूँगा दोस्तो 15 से 15 से करूँगा इधर 30 गुना में किस से करूँगा 8 से क्यों करूँगा बई क्योंकि 8 बज रहे हमें यहाँ पर आवर वाली सुई का वो है जो मॉडूलस वो लेना है प्लस माइनस यहाँ पर क्या का देना है ठीटा multiply divide करोगे 157.5 आपका right answer के रूप में आ जाएगा उम्मीद करता हूँ concept आपको clear हो गया होगा कोई भी किसी भी तरह की कोई doubt हो conclusion हो तो आप अपना जो doubt confusion है वो clear कर सकते है दूर कर सकते है next देखिए आपका एक और type बनता है का इस पहला बनता है angle between दो उनके बीच में है दूसरा जो concept है वो क्या बनता है कि यह आपकी घड़ी है और इसमें इस तरह से दिया हुआ है और एक बज़े और दो बज़े के बीच में एक बज़े और दो बज़े के बीच में घड़ी की दोनों सुईया कब आपस में एक दूसरे के ऊपर नीचे होंगे यानि कि एक इस्तान पर होंगे ठीक है चार वे यहां पर एक दो बज़े के बीच में तो इसकी आपको मैं ट्रिक बताऊंगा और इस फॉर्मॉले से भी करवाने जारा हूं देखिए मैंने आपसे बोला कि चार बज़ कर B मिनट हो रहे होंगी कितनी हो रहे होंगी चार बज़ कर B मिनट तो 11 बटा दो इंटो में कितना हो जाएगा B ठीक है क्योंकि हम यहाँ पर मिनट लिखते हैं बराबर में 30 इंटो में 4 multiply डिवाइड करेंगे 21 सही 9 बटा 11 बटा 11 मिनट पर वो घड़ी की दोनों सुयां है आपस में एक दूसरे के ऊपर होंगी और लेपिंग करेंगी एक इस्तान पर होंगी समझ में आया तो इसके लिए पहला तो आपने मैथड यूज किया दूसरा इसके लिए बिलकूल ऐसी ट्रिक है फार्मुला कुछ निया लगाना पैन भी नियुटाना फस्ट नंबर को multiply कर दीजे 11 बटा 60 से किसे सोरी 60 बटा 11 से फिर से बोले 60 बटा 11 से याद रखेगा पहला नंबर है 4 4 को कर दीजे 60 बटा 11 से multiply आपका time है वो आजाएगा एक और एक्जामपल देखते हैं तीन से चार वजे के बीच में घड़ी की दोनों सुईयां कब और लेपिंग करेंगे तो यहाँ पर देखेए इन को किसे multiply कर देना है गारा बटा सुरी साट बटा 11 से किस से साट बटा 11 से साट बटा 11 से करोगे 180 बटा 11 कम्पलीट आप इसे solve करोगे 16 सही 4 बटा 11 इस दी right answer आसा करता हूँ concept किलियर हो गया होगा यह दो concept most important थे कलोग के अंदर यह पूछे जाते हैं दूसरा तीसरा जो concept वो भी मैं आपको कराने जा रहा हूँ वो है आपका water image sorry mirror image सबसे पहले हम mirror image करेंगे फिर water image भी discuss करने वाल आपसे पूछा चार बज के 50 मिनट पर घड़ी की जो घड़ी है उसको सीसे में देखा जाए तो वो कितना time बताएगे ऐसे पूछा जा सकता है दूसरे तरह से आपसे पूछा जा सकता है कि mirror image आपको बताना है किसी घड़ी में इतना time बज रहा है तो उसके mirror image में कितना time ब ठीक है 23 बज़कर 60 मिनट से आप इसे घटा होगे कब घटा होगे उसके लिए लिमिट है कि जब आपको टाइम 12 बज़े से उपर का दिया हो तो आप 23 बज़कर 60 मिनट में से घटा देना है हाला कि आप इसी में से भी कर सकते हैं दूसरे ट्रिक क्या हो सकता है नहीं मैं बता हूँगा कैसे जैसे मान लिज़े सिंपल आपको दिया चार बज़कर 50 मिनट पर घडी की सुई यां उसमें जो मिरर अंज उसका बने गा वो कैसे बने गा मतलब कितना बज़ा आएगा देखिए 4 बजकर 50 मिनट को 23 बटा 60 में से गटाई है 19 बजकर 10 मिनट आ गया यदि आप इसे convert कर लेते हो 19 बजकर 10 मिनट कब होती है 7 बजकर 10 मिनट पर आजकल तो यह जो phone होते है न वो already 12 से उपर बताते है ठीक है तो जैसे अब यह मेरा phone है यह कितना बता रहा है 17 बजकर 17 मिनट आप समझ गए होंगे कि 5 बजकर 17 मिनट आपकी हो रही है तो इतना थोड़ा सा आप दिमाग लगा सकते है तो आपको कोई दूसरे formula की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बट यदि आप direct निकालना चाहते है तो इसमें से घटा ना है यदि आपकी संख्या 12 से बड़ी हो तो इसमें से घटा ना है यदि आपकी संख्या 12 से छोटी हो तो 11 बजके 60 मिनट में से घटा देना है इससे direct आपका 7 बजके 10 मिनट आजाएगा वो depend करता है आपकी choice के उपर कि आप एक formula यूज़ करना चाहते है या फिर आप दोना formula को यूज़ करना चाहते है नेक्स्ट आपका जो topic और नेक्स्ट आपका जो वो है वो है जल प्रती बिम्ब जल प्रती बिम्ब याट मिन्स water image इसमें थोड़ी सी प्राब्लम आपको आ सकती है ज्यादा नहीं है कुछ खास विल्कुल इजी है वैसे तो बट कई बार इसके अंदर थोड़ा सा उल्टा सीज़ा सिस्टम होता है आठारा बज़ के तीस मिनट में से इसको घटा देना होता है कोई भी आपको संक्या दी हो ठीक है इसके अंदर आठारा बज़ के तीस मिनट में से आप घटा दीजे आपका टाइम है वो निकल कर आ जाएगा मैंने का साड़े छे बज़े गड़ी की जो घड़ी है मैंने उसको water के सामने रख दिया है और उसमें देखना है मुझे कैसे water image उसका बनेगा तो अठारा बज़ के तीस मिनट में से आप छे बज़ के तीस मिनट को घटा सकते हो तो आंसोर आएगा आपका बारा बज़े यानि कि साड़े छे जब घड़ी में बज रहे होंगे आप उसको water image में देखोगे तो उसमें कितने बज़ जाएंगे बारा कितने बज़ जाएंगे दोस्तो बारा आगे यदि हम चेक करें दोस्तो नेक्स्ट जो आपका टॉपिक आता है वो आता है mathematical operation यानि कि गणितिये संकिरिया है mathematical operation बहुत अच्छा topic है यहां से तरे तरे के question आपके पूछे जाते हैं that means cost guard में बबात करो तो last time तीन question यहां से पूछे गए थे जरूरी नहीं है कि वो यहीं से आए हो सकता है cost guard यहीं topic से डाल दे but last time अलग-अलग topic से थे वो क्या-क्या topic थे वो मैं आपको इस वीडियो में पूरा बताऊंगा चलिए पहला जो हमारा type होता है उसमें क्या बोलता है mathematical operation में कि बोलता है कि minus means divide plus means multiply divide means minus मतलब कि multiply means plus यह दे दिया और आपको एक equation दे दी और इसमें आपसे बोला है कि इस equation को आपको क्या करना है इसका right answer आपको बताना यदि ऐसा ऐसा होता है तो आप उस situation में क्या करते हैं कि यह आपको वो equation दी हुए अपना जो rough page होता है उसके अंदर आप लिखते हैं 24 minus की जगे क्या है divide आपने ऐसे कैसी लिख दिया उसके बाद 12 लिख दिया plus की जगे क्या है multiply आपने multiply लिख दिया फिर 12 लिख दिया उसके बाद divide की जगे क्या है दोस्तो divide की जगे फिर से यहां पर divide की जगे minus है तो आपने minus रख दिया multiply की जगे क्या है दोस्तो multiply की जगे plus है plus रख दिया अब आप इसे solve कर लिजेगा आपके लिए बिल्कुल इसी हो जाएगा इसको multiply को डिवाइड करोगे तो 12 दूनी 24 दो आजाएगा multiply आप करेगा 12 दूनी 24 24 दो 26 समझ में आई चीज है ठीक है कोई problem तो नहीं है यहाँ पर देखिए थोड़ा सा आपको problem इसमें हो सकता है इसमें मैंने अच्छाई एक सेकंड यहाँ पर हाँ देखिए माइनस का 16 है प्लस का क्या है आपका 18 तो कोई problem ही नहीं या नहीं चाहिए प्लस टू बचकिया प्लस टू मैंने 24 में आड़ कर दिया नेक्स देखिए 32 फ्लस इंटो 20 मानस 20 में डिवैड में 9 पूरा रखिए प्लस की जगे multiply multiply की जगे प्लस माइनस की जगे divide डिवाइड देवाइड जगे उगम माइनस एपश यह पूरे चैन इसको आप करोगे 32 दूनी 64 ठीक है इसे आप डिवाइड मांन GA जायेगा आगे देखे एक दो एक्जामपल और लेते हम यहां पर देखे दस डिवाइड चार इंटू बारा यह दिया हुआ है दस माइनस चार प्लस बारा डिवाइड तीन इंटू तीन मैंने वो जो साइन है वो जग दिये इसको आप करोगे कितना जगत चार चार को इससे मल्टिप् हो एक क्यान माइनस का मतलब डिवाइड तेरा सतिक क्यान में तेरा को अठाइस से मल्टिप्लाई किया और यहां पर माइनस दू आएगा तीन सो चॉसट माइनस दो बराबर तीन सो बासट ओगे गाईज तो यह मैथेमेटिकल ऑप्रेशन है जिसका हमने जो फस्ट एक तरह अंदर ऐसे साइन दिये जाएगे और उनमें बोला जाएगा कि इनमें से कौन सा ओप्सन जो इसमें रखने पर यह सटिंग है जो क्या हो जाती है आपकी सटिस्फाई हो जाती है देखिए 25 स्टार दो इस्टार चे बराबर 4 स्टार 11 स्टार जीरो तो आपको रख रख कर द सब्सक्राइब आपको ऐसे क्लिए होना चाहिए आगे देखिए और बिल्कुल सैम टाइप का मैंने कुस्टिन डाला है 16 स्टार चार चार पांच इस्टार नो इस्टार वन पूट साइन पूट करने तो देखिए डिवाइड प्लस इस इक्वाल टू इस्टार यह दिया हुआ है तो इसमें आप पूरे रखोगे यहां पर देखिए 16 को चार से डिवाइड क्या चार आजाएगा चार और पांच नो आजाएगा नो गुना एक कितना आजाएगा समझ में आरे हैं ना चीज़े सो बस इतना सा आपको धियान रखना होगा नेक्स टाइप की और बढ़ते हैं नेक्स टाइप क्या है आपको दे दिया जाता है पी इक्वाल टू छे जे इक्वाल टू फो एल इक्वाल टू एट और एफ एम इक्वाल टू कितना हो जाएगा 24 और यह equation आपको दी हुई है M divide L into J plus P क्या होगा तो M की जगे क्या रखोगे 24 divide की जगे divide है L की जगे क्या रखोगे 8 multiply 4 plus 6 ऐसे आपको रख देना है रखोगे समीकन आपके पास आजाएगे next देखे यहाँ पर तो आपको इनका number दिया हुआ था अब देखे यहाँ पर क्या दिया हुआ है R means divide Q means minus X means multiply यह आपको पूरा दिया हुआ है तो equation आपके पास दिया हुआ है 18 R 9 P 2 Q 8 18 को 9 से divide के R का मतलब divide है plus 2 into में 8 ऐसे दिया हो रखा है यहाँ पर इसको आप लिख सकते है 2 plus 16 बराबर 18 कितना जाएगा आप 18 समझ में आए concept concept आपको clear होना चाहिए जब ति concept clear नहीं होगा जब तक आप कुछ भी नहीं कर सकते गाई right now थोड़ा सा concept पर ज़रूर धियान रखिएगा इफ देखे यहाँ पर फिर से आपको दिया हुआ है star का मतलब plus है dollar का मतलब multiply है hashtag का मतलब divide है और add the rate का मतलब minus है equation आपको यह दे दी तो इसमें आपको घबराने वाली कोई बात नहीं equation थोड़ी सी आपको typical दिख रहे है बट नहीं इतने typical आपको नहीं मिलेगी ठीक है देखे 552 को divide कि 12 से into 2 plus 15 minus 27 solve कर दिया इसको divide करोगे 46 46 को multiply करोगे 2 से plus 15 minus 27 92 में से 12 गया कितना जाएगा 80 कितना जाएगा 80 तो इस तरह से यह concept आपका most important है next important देखिए 4 minus 4 बराबर 16 6 minus 6 बराबर 37 और 5 minus 5 बराबर किया हो जाएगा देखिए actually मैं यहाँ पर 16 नहीं है 17 चार को चार से multiply किया उसमें एक जोड़ा चीक है 6 को 6 से multiply किया उसमें एक जोड़ा इसी तरह से 5 को 5 मिस multiply करके इसमें एक जोड़ देंगे 5 5 25 plus that means कितना जाएगा 26 26 is the right answer ठीक है अगला देखिए 9 minus 9 बराबर 88 minus 8 बराबर 65 7 minus 7 बराबर 9 minus 81 में से एक गया तो 88 64 में से एक add किया तो 65 और 77 49 में से एक गया तो माइनस ध्यान देजेगा यहाँ पर आप गलती कर सकते हैं इसलिए मैं इस question को डालाए इसमें क्या गलती कर सकते हैं आप सोचोगे यहाँ पर यहाँ देखिए माइनस हो रहा है और फिर से आप देखोगे यहाँ पर भी माइनस हो रहा है तो माइनस कर दोगे नहीं दोस्त ऐसा नहीं है 9 9 81 माइनस 1 हुआ 88 64 प्लस हुआ अब रिजन क्या है कि इन दोनों में तो मैंने plus add किया है मतलब माइनस किया है 8 एक even number है इसलिए मैंने यहाँ पर क्या क्या है ठीक है गाईस समझ गई होंगे positive plus क्या है तो यहाँ पर भी मैंने minus क्या तो यहाँ पर आपको दिया हुआ 12 minus 12 12 क्या है आपका तीनों चेक करने इस माध्यम में आपको ठीक है examination के अंदर आते है देखे दोस्तो 841 को लिखा हुआ है 3, 633 को 5, 425 को 7 तो 217 को क्या लिखा जाएगा देखिए यहाँ पर actually में जो आपका concept है वो क्या लग रहे देखिए 841, 8 को 4 से डिवाइड किया प्लस में एक करा पांच, 4 को 2 से क्या इसी तरह से आपका यह concept है जो इसके अंदर यूज हुआ इसके अंदर देखिए 2 को एक से मतलब डिवाइड करेंगे तो कितना जाएगा 2, 2 को 7 में एड करेंगे तो कितना जाएगा 9 तो दोस्तो इसी तरह से हमने आपने जो topic है वो complete किये है और आगे भी हम करते रहेंगे तो sequence order एक topic है sequence order कोस्ट गार्ड के अंदर किसी shift में एक किसी shift में दो किसी shift में एक भी नहीं ऐसा भी कोई जरूर नहीं है यहां से जो question है वो पूछे गए थे देखिए बैबी को उन्होंने क्या लिखा हुआ है guys sorry मेरा माइंड काम नहीं करा देखिए बैबी डॉक्टर डिजीज और मेडिसियन और होस्पिटल इसको आपको करम से जमाना sequence में जमाना है तो सबसे पहले होता क्या सबसे पहले बैबी होता है फिर उस बैबी को क्या होती है डिजीज को है न कोई बीमारी होती है फिर बीमारी होती है तो उसको हम होस्पिटल ले जाते है होस्पिटल ले जाने के बाद हमें डॉक्टर मिलता है उसे डॉक्टर देखता है डॉक्टर के बाद उसको हम क्या दिला देते हैं मैडिसियन ठीक है तो यह आपका करम हो जाएगा यह पहले नमबर पर एक आएगा डिजीज फिर तीन आएगा फिर होस्पिटल वाला पाँच आएगा फिर डॉक्टर वाला दो आएगा फिर मेडिसियन वाला चार आएगा गलती कहां कर देते हैं स्टूडेंट इसके अंदर जैसे मान लीजे वो कह रहे हैं वो ऐसा भी बुक कर सकते हैं कि पहले बेबी हुआ फिर उसको क्या हुआ गाईस डिजीज हुआ ठीक है तो यह थोड़ी से ध्यान धर्ण रखने योगे बात हैं दूसरा देखे इसमें क्या गलती कर सकते हो आप कर सकते हो पहले जो लेडिस हो फिटल में जाएगी फिर उसको बेबी होगा ऐसा नहीं है अगर लेडिस होस्पिटल में जाते तो यहाँ पर के लेडिस की बात चल रही होती ठीक है यह समझने की बात है नेक्स्ट कुशिन आपका रीड बुक एक्जाम स्टूडेंट्स और नेक्स्ट क्या है आपका रिजल्ट सबसे पहले रिजल्ट आते है किसी चीज़ का नहीं पहले एक्जाम होता है कि नहीं पहले स्टूडेंट होता gemacht कि photographers क्या करेगा कि वो बुक पढ़ेगा गो कि क्या करेगा बुक पढ़ने की इक और जब वो उसको पढ़ने की कौसिस करेगा और मतलब बूक उसके पास होगी इस से आपका चलता जाएगा तो पहले नंबर पर को ना जाएगा इस्टूडेंट मिन्स पहले नंबर पर डी फिर बुक भी फिर रीड ए एक्जाम भी सोरी सी ऐसे आपका चलेगा पेड़ बीज फूल फल दो कुश्चन हिंदी में डाले कोई बात नहीं घबरा ना मुझे देख थो गया अब इस पूदा वर यह बीज हरा होगा तो इस पना पीज और चुंटायम को डी घवे 5 अगया पहले पीज होगा फिर पोदा होगा पुदा से बढ़कर ओप लेड़ हो जाएगा पेड रोगा तुपूल आए अक इसने अंदर फल भी आएं राइगा ड़ Drag jako क्ैसर यहां के बनाकि फिर वहां पर बना रहे हो पहले आपका प्लेस होगा फिर वहां प्रूंब होगा रूम से बढ़े कर कई लोग होंगे इस्टी चाहिस को इस तरह चलेगी gold, diamond, iron, silver, sand इसको आपको बता है नहीं है इन्होंने लेकिन मैं बता रहा हूँ आपको इसको valuable क्या coding रखना है तो सबसे सस्ता क्या होता है sorry यहाँ पर आपको सबसे सस्ता क्या होता है मिट्टी, मिट्टी के बाद थोड़ा costly होता है लोहा, लोहे के बाद costly होता है आपको क्या silver, silver के बाद क्या costly होता है gold, gold के बाद क्या costly होता है diamond, क्या होता है दूस्तो diamond, समझ में आ रहे हैं चीज़े, यह सभी चीज़े important है, बहुत ज़्यादा important है जो मैं आपको बता रहा हूँ, एक order दिखे हैं यह last हमारा phrase sentence, word letter, sorry phrase, sentence, word, letter यहाँ पर आपको बताना है, सबसे पहले phrase हो गया का नहीं, सबसे पहले छोटा सा word होगा मैंने बोला, A, B, C, D, A, word, alphabetical word इन word से दो word से मिलकर बना कुछ to in, I am, ठीक है यह चीज़े बनी, फिर उन word से बनकर आपका क्या बना, phrase बनी, छोटा सा phrase बना, phrase हो से मिलकर क्या बना, sentence, ऐसे आप जबान सकते हैं, आसा करता होगी इसी तरह की वीडियो आपको यह पसंद आएगा पूरी मेराथन के लास, पूरी चलेगी, अभी हम next topic के और discuss करेंगे, तो चले next topic के और discuss कर लेते हैं